ओम शान्ती 19 जून 2024 की साकार मुरली से होमवर्क आज की मुरली से हम लक्ष लेंगे विश्व की बादशाही लेने के लिए ब्रह्मा बापसमान पुर्शार्थ करना है इसके लिए आज हम reflection करेंगे कि हम दूसरों की service करके कहां तक कल्यान करते हैं स्थूल सेवा, सुक्षम सेवा और रोहानी सेवा कहां तक करते हैं स्थूल सेवा है ब्रह्मा भोजन बनाना, खाना खिलाना और हड़ी सेवा करना सुक्षम सेवा है, याद की यात्रा में रहना, रोहानी सेवा है, ज्यान सुनाना, अर्थात बाप का परिच्चे देना या अपनी चेकिंग करनी है, दूसरा भविश्य में उंच पत पाने के मैं कहां तक लाइक बनी हूँ, या अपने अंदर चेकिंग करनी है धार्ना मुरत बनने के लिए पहला पॉइंट है कि बावा ने कहा है जो बाप ने आज्या दी है उनकी अवग्या नहीं करनी है जैसे कि लोब के वश जा फिर लोब के वश चोरी करना भूग के वश चोरी करना कोई चीज बीना पूछे उठा करके छिपा लेना खा लेना ये बहुत बड़ी अवग्या है इस अवग्या से मुक्त होने के लिए ब्रह्मा बाप समान हमें ट्रस्टी बनना है और बाबा को सच सच बता देना है अर्थात इस बुरी आदत का बाप को दान दे देना है दूसरे बाबा की आग्या है कि भोली दादी की तरह ब्रह्मा भोजन बाबा की याद में बना करके दोसरों की सेवा करना है और पुन्या का खाता जमा करना है तीसरे बाबा की आग्या ये है कि जो बाबा ने कहा है कि ब्रह्मा बाप समान आग्या कारी बनना है जैसे शिप बाबा ने बाबा को आग्या दी तो एक सेकिन में सब कुछ त्याग कर और बच्ची से भी त्यात कराया अर्थात विराग्य और आग्याकारी ब्रह्मा बापसमान बनने की यह धारना अपने अंदर करनी है तो फिर तीसरी धारना गरें बाभाबा ने बोला विश्व की बादशाहि लेनी है तो तुम्हें विकर्माचीत बनना है सेंसिबल बन करके पांच विकारों का पर जीत पानी है क्योंकि ये पांच विकार हमें कंगाल बना देते हैं ये बहुत हमें पीडित करते हैं पांच विकार सबसे इसमें से जो मुख्य है काम विकार और देह अभिमान तो इन विकारों को छोड़ने के लिए अपने लक्षे क समृति में रखना है क्योंकि इस समय हमें वेकूंट का मालिक बनना है सरवगुन संपन सोला कला संपून संपून निर्विकारी बनना है तो ये बाबा हमें बनाने के लिए आये हैं जब लक्ष समृति में रखेंगे तो विकारों पर विजे पाना सहच हो जाएगा तो बाबा करने के लिए मुख्य विधी बताई अपने को आत्मा समझ पाप को याद करना है तो याद से आत्मा विश्व का मालिक बन जाती है और पाप कर जाते हैं आत्मा समझने के लिए अभ्यास करना है मैं आत्मा हूँ ये शरीर विनाशी है आत्मा अविनाशी है इस शरीर द्वार मीठे सिकिलदे बच्चे बाबा के साथ प्यार का जितना प्यार होगा उतना याद रहेगी जैसे कि स्नेहे के लिए बाबा ने कहा है कि जितना बच्चे सर्विस करते हैं दूसरों को फूल कांटो से फूल बनाते हैं उतना बाप का लव रहता है तो ऐसे बाब के स्नेहे में जब हम समाय रहते हैं तो बड़ी से बड़ी समस्या भी पानी बन जाती है तो इसलिए पिता के समबन से होने वाली प्राप्ति और पिता के स्नेहे को आज इमर्च रूप में रखेंगे टीचर के समबन से बाबा को याद करेंगे तो बाबा ऐसी पढ़ाई पढ़ाते हैं जिसे हम विशब की बातचाही मिलते हैं वेकुंट का मालिक बन जाते हैं इस पढ़ाई से दिल बहुत खुश होने चाहिए सत्गुरु बन करके वावा हमें हमाँ सब की सदकती करते हैं तो याद की यात्रा का दूसरी विदी है चक्र बुद्धी मे फिरता रहे, आदे में हम सुर्यवन्शी थे, मध्या में पांच विकारों के वशोकर के अंगाल हो गए, रावन राज्य शुरू हो गया, आसुरी संप्रदाय बन गए और अंत में बावा ब्रह्मा के द्वारा हमें विश्व की बादशाही देने का पुर्शाद कराते हैं, स के साथ सची सेवा है, याद की यात्रा में रहना, तो याद करने के लिए बाबा ने बताया है, जितना ही भी हमारे नोकर हैं, कनेक्शन में हैं, अबिलाएं हैं, गरीब हैं, सब को बाप का परीच्य देना है, इसके लिए अधार है स्वचिंतन, जितना हम स्वचिंतन करें उतना ही हमारी स्थिती अचल होगी और जितनी हमारी अचल स्थिती होगी हम बंधन मुक्त होंगे कर्मातित स्थिती के नजदीक होंगे श्रे स्थिती होगी उतनी सेवा भी अच्छी करेंगे जितनी अच्छे सेवा करेंगे उतनी बड़ी ही बावा से प्राइस भी मिलेगी तो इस तरह बंधन मुक्त हो करके हम सेवा करेंगे। ओम शान्ति